नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से wifistudy यूट्यूब चैनल पर। मैं ankit gupta करता हूं आप सभी का स्वागत। जितने भी स्टूडेंट और विद्यार्थी यहां पर जुड़ चुके हैं उन सभी को यहां पर गुड इवनिंग। आप सभी को यहां पर गुड इवनिंग। जितने भी लोग यहां पर जुड़ चुके हैं सभी को यहां पर गुड इवनिंग। फटाफट से यहां पर क्लास के लिंक को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों, अपने मित्रों, अपने साथियों के साथ, ताकि मैक्सिमम लोग आज netaji subhash chandra bose जी के जीवन के बारे में जान सकें और उनके आ, उनकी आत्मकथा, जिस तरह से मैं कहूँ कि उनके जीवन में क्या-क्या हुआ है, सारी चीज़ें, सारी घटनाओं के बारे में जान सकें। ये आपके एग्ज़ाम के लिए भी इम्पॉर्टेंट ही है, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में भी इस तरह से यहाँ पर चीज़ें आपसे पूछता ही है और आपके लिए जानने के लिए भी ये ज़रूरी है कि उनके जीवन में क्या-क्या हुआ था। और netaji subhash chandra bose जो कि एक क्रांतिकारी नेता के तौर पर आपके जाने जाते हैं, उनके लाइफ से संबंधित सारी महत्वपूर्ण चीज़ों को हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। कुछ एमसीक्यूज़ भी आपको क्लास के अंत में यहाँ पर मिलेंगे और यहाँ पर हम लोग जो पूरा का पूरा डिस्कशन करेंगे वो यहाँ पर थ्योरी फॉर्म में करेंगे और क्लास के अंत में कुछ एमसीक्यूज़ आपको उनके जीवन से संबंधित आपको यहाँ पर डिस्कस करने के लिए यहाँ पर मिलेंगे। तो चलिए जानते हैं और एक नज़र डालते हैं। आज जो दिवस मनाया जाता है, आज के दिवस का नाम यहाँ पर बनता है पराक्रम दिवस। पराक्रम दिवस मनाने का फैसला यहाँ पर भारत सरकार ने आपका यहाँ पर लिया है और इस वर्ष यानी कि पहली बार 23 जनवरी को इस वर्ष आपका पराक्रम दिवस आपका यहाँ पर मनाया गया है, ये आप लोग याद रखिएगा। और दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ आपके यहाँ पर ये बनती है कि netaji subhash chandra bose जी के नाम पर नेताजी एक्सप्रेस का नामकरण भी आपका यहाँ पर किया गया है। हावड़ा से लेकर कालका तक जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेन का नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस आपका रखा गया है। तो ये दो चीज़ें आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण आपके लिए यहाँ पर बनती हैं। आप प्रतिदिन मेरे साथ फ्री क्लासेस का लाभ Unacademy पर भी उठा सकते हैं। कल संडे है और कल सुपर संडे का यहाँ पर रिवीजन सेशन होने वाला है, जहाँ पर 75 एमसीक्यूज़ को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो कल आप सभी लोग Unacademy पर भी मेरी क्लासेस को यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। कल 75 जीके के एमसीक्यूज़ की क्लासेस होंगी और कल शाम 5 बजे आप लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, कल शाम 5 बजे भी आप यहाँ पर 75 एमसीक्यू की रिवीजन क्लास को यहाँ पर ज्वाइन कर पाएंगे। फ्री इन फ्री क्लासेस का लाभ उठाने के लिए क्या करना है, आप सभी को Unacademy ऐप को इंस्टॉल करना है। Unacademy ऐप को इंस्टॉल करने के बाद एसएससी एग्जाम सेक्शन पर जाइएगा, नेम सर्च कीजिएगा ankit gupta, आपको मेरा नाम यहाँ पर मिल जाएगा और मेरा जो प्रोफाइल है वो आपका यहाँ पर मिल जाएगा और आप लोग वहाँ पर उसको फॉलो कर लीजिएगा। फॉलो करने से क्या होगा, आपको सारी की सारी फ्री क्लासेस की नोटिफिकेशन और प्रोफाइल पर जाकर आप सारी की सारी फ्री क्लासेस की पीडीएफ आप लोग आराम से डाउनलोड कर पाएंगे। अगर आप पहली बार Unacademy पर फ्री क्लासेस देखने के लिए जा रहे हैं तो फ्री क्लासेस को वॉच करने के लिए आपको टारगेट 10 कोड लगाना होगा। ये एक इनवाइट कोड बनता है जिससे आप सारी की सारी स्पेशल क्लासेस को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर देख पाएंगे।
जीएस फाउंडेशन का नया बैच आपका शुरू हो रहा है 25 तारीख से, यानी कि 25 जनवरी से। अगर आपकी जीएस वीक है और आप अपनी जीएस यानी कि थ्योरी को यहाँ पर मजबूत करना चाहते हैं ताकि आप जीएस के एमसीक्यूज को यहाँ पर अच्छे से अटेम्प्ट कर पाएँ और आगे आने वाले एसएससी एग्जामिनेशंस को अटेम्प्ट कर पाएँ, तो ये कोर्स आपके लिए ही है। इस कोर्स में कंप्लीट जीएस की क्लासेस आपको मेरे द्वारा दी जाएंगी। साथ ही साथ आपको यहाँ पर मैथ्स की सभी पेड क्लासेस, सभी एजुकेटर्स की पेड क्लासेस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, रीजनिंग के सभी पेड आपके एजुकेटर्स की paid classes free of cost और इंग्लिश के सभी एजुकेटर्स की क्लासेस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। मतलब कि आपने अगर जीएस का ये सब्सक्रिप्शन आपने यहाँ पर ले लिया है तो इस सब्सक्रिप्शन के साथ आप मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश के जो भी आपके फेवरेट फैकल्टीज बनते हैं, जिनसे आप पढ़ना पसंद करते हैं, उन सभी की पेड क्लासेस आप यहाँ पर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं। उसके लिए आपको अलग से कोई पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। कोड याद रखिएगा target ten without space. Target और टेन के बीच में कोई स्पेस मत दीजिएगा। टारगेट टेन बस आपको यहाँ पर लिखना है, कहीं पर भी स्पेस नहीं देना है। टारगेट टेन कोड लगाइएगा और किसी भी एग्जामिनेशन के सब्सक्रिप्शन को आप हासिल कर सकते हैं। चलिए अब शुरुआत करते हैं Netaji Subhash Chandra Bose के जीवन पर आधारित महत्वपूर्ण इस सेशन की, और यहाँ पर एक एक करके उनके जीवन के अलग अलग पहलुओं पर हम लोग नजर दौड़ाएंगे। ठीक है भाई, जितने लोग भी यहाँ पर जुड़ चुके हैं फटाफट से क्लास की लिंक को यहाँ पर शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों, अपने मित्रों, अपने साथियों के साथ, ताकि मैक्सिमम लोग हमारे साथ यहाँ पर जुड़ पाएं। ठीक है भाई, Netaji Subhash Chandra Bose जी की अगर मैं बात करता हूं तो इनका जन्म आज ही के दिन यानी कि 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे एटीन नाइन्टी सेवन को कटक उड़ीसा में हुआ था। बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि नेताजी मतलब कि बंगाल, यानी कि इनका जन्म वेस्ट बंगाल या फिर कोलकाता में हुआ होगा, लेकिन नहीं, इनका जो जन्म हुआ था उस समय वो बंगाल प्रोविंस ही आपका कहा जाता था, जिसका वो उड़ीसा डिवीजन बनता था। और कटक जो कि वर्तमान में अगर मैं बात करता हूँ, वर्तमान में उड़ीसा राज्य में आपका कटक मौजूद है। और कटक में आपको पता होगा कि राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट भी आपका मौजूद है। अगर मैं जीके की बात करता जाता हूं तो जो भी लोकेशन से जो भी चीज़ें बन सकती हैं उनको भी हम लोग साथ ही साथ डिस्कस करते हुए चलेंगे। तो कटक उड़ीसा में इनका जन्म हुआ था, ये याद रखिएगा। इनकी माँ का नाम प्रभावती देवी और प्रभावती दत्त बोस और इनके पिता का नाम जानकी नाथ बोस था। ये बहुत ही कॉमन सी बातें हैं। इनके शुरुआती लाइफ के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं इनकी लाइफ में थोड़ा सा, तो इनकी स्कूली शिक्षा की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। आफ्टर हिज अर्ली स्कूलिंग, जिनकी शुरुआती शिक्षा कंप्लीट होने के बाद ही joined he joined a Renshaw college school. यहाँ पर उन्होंने इस पर्टिकुलर कॉलेज को यहाँ पर ज्वाइन किया, इस स्कूल को यहाँ पर ज्वाइन किया और आगे चल के इन्होंने प्रेसिडेंसी कॉलेज कलकत्ता में आपका यहाँ पर क्या लिया, हिस्सा लिया। अगर कॉलेज लाइफ की बात करते हैं तो वहाँ पर ही धीरे धीरे जो युवा होते हैं वो नेता बनना सीख जाते हैं, या फिर धीरे धीरे एक युवा नेता की जो क्वालिटीज़ होती हैं कॉलेज में ही आपकी धीरे धीरे डेवलप होना आपकी शुरू हो जाती हैं। तो प्रेसिडेंसी कॉलेज जब वो कलकत्ता में आपके स्टडी कर रहे थे, उसी दौरान उन्होंने धीरे धीरे भारत की आज़ादी और नेशनल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेशन करना शुरू कर दिया था। Netaji Subhash Chandra Bose जी की अगर बात करें, and he was expelled due to his nationalist activities, और उनकी इसी राष्ट्रवादी गतिविधियों को देखते हुए यहाँ पर कॉलेज प्रशासन ने उन्हें वहाँ पर कॉलेज से निष्कासित कर दिया था। यानी कि इनके युवा, यानी कि कॉलेज लाइफ से ही इनके अंदर राजनीति और राजनीति के साथ साथ नेशनलिस्ट एक राष्ट्रवादी भावना, लोगों को अपने साथ लेकर चलने की भावना, लोगों को अपने पीछे खड़ा करने की भावना, उनका लीडर बनने की भावना, लोगों को अपनी बातों से, अपने अपनी स्पीच से यहाँ पर इन्फ्लुएंस करने की, उन पर प्रभाव जमाने की जो एक काबिलियत थी वो netaji subhash chandra bose जी के अंदर आपकी मौजूद है। ये एक महान वक्ता भी आपके माने जाते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। इनकी जो भतीजी हैं आदित्य जी, उनका हाल ही में निधन हुआ है। इनकी भतीजी का हाल ही में निधन हुआ है जिनका नाम बनता है चित्रा घोष। वो एक एजुकेशनल, वो एक आपकी जानी मानी शिक्षाविद थी, उनका हाल ही में निधन हुआ है। Later he went to the University of Cambridge. आगे चल के इन्होंने अपनी पढ़ाई कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी यूके से आपकी पूरी की है। कहाँ से पूरी की है? कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी ऑफ यूके से इन्होंने अपनी आगे की पढ़ाई आपकी पूरी की है। 1919 एक महत्वपूर्ण वर्ष बनता है इनके जीवन में, जब Netaji Subhash Chandra Bose headed to the London, वो लंदन आपके जाते हैं to give the Indian Civil Service examination and he was selected. तो आपको क्या लगता है कि नेताजी ने क्या आईसीएस सर्विस को ज्वाइन कर लिया था? अंग्रेजों के द्वारा दी जाने वाली नौकरी जिसका नाम था ICS, Indian civil civil Indian civil services, जो आज की आईएएस अधिकारी के लेवल की जॉब आपकी यहाँ पर बनती है, उसको पास करने वाले नेताजी थे, लेकिन उन्होंने इसको ज्वाइन नहीं किया। क्या आप मुझे बता सकते हैं फर्स्ट इंडियन जिन्होंने आईसीएस सर्विस को ज्वाइन किया था उनका नाम क्या था? अगर आप बता सकते हैं तो फटाफट से लिखकर बताएगा। फर्स्ट इंडियन जिन्होंने आईसीएस सर्विस को क्वालिफाई किया और उसको ज्वाइन भी किया था, क्योंकि नेताजी ने तो क्वालिफाई किया, वो यही बताना चाहते थे कि अंग्रेजों को क्या लगता है कि क्या भारतीय उनके द्वारा दी जाने वाली कठिन परीक्षा आईसीएस को पास नहीं कर सकते। नेताजी को यही दिखाना था कि भारतीयों में भी प्रतिभा है, भारतीयों में भी टैलेंट है और हम आपकी इस कड़ी से कड़ी परीक्षा को पास भी कर सकते हैं और निकाल मतलब कि जीत भी सकते हैं। लेकिन उन्होंने उनकी नौकरी को ज्वाइन ही नहीं किया। नहीं, मैं नौकरी नहीं करूंगा, बस मैंने ये एग्जामिनेशन क्वालिफाई करके दिखा दिया है कि आप मुझे कम मत आंकना, आप भारतीयों को कम मत आंकना। Bose, however, resigned from the civil service as he believed he could not side with the British. क्योंकि अगर आईसीएस सर्विस के साथ उन्हें ज्वाइन करके आगे काम करना पड़ता तो उन्हें अंग्रेजों के नक्शे कदम पर चलना पड़ता, जो कि netaji subhash chandra bose जी को मंजूर नहीं था। सत्येंद्रनाथ टैगोर जी की अगर मैं बात करता हूं, सत्येंद्रनाथ टैगोर ये रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बड़े भाई थे। ये पहले भारतीय बनते जिन्होंने आईसीएस सर्विसेज को आपका ज्वाइन किया था। जब मैंने फर्स्ट इन इंडिया जीके वाला टॉपिक आपको पढ़ाया था तो वहां पर मैंने इसके बारे में बताया था। जितने भी लोगों ने अभी तक नहीं पढ़ा है फर्स्ट इन इंडिया जीके का वीडियो, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पर सारे वीडियोस अपडेटेड हैं, आप एक बार जरूर देख लीजिएगा। टेलीग्राम पर सर्च कीजिएगा ankit gupta जीके, और जिस चैनल पर 6800 प्लस मेंबर जुड़े हों, आप भी जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में सीधा पूछा जा सकता है कि Netaji Subhash Chandra Bose ने इंडियन सिविल सर्विसेज को कब क्वालिफाई किया था या फिर कब इन्होंने इंडियन सिविल सर्विस एग्जाम को यहाँ पर डन कर लिया था, यह आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये पॉइंट आप लोग याद जरूर रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। He was highly influenced by the Vivekananda's teaching. Swami Vivekananda ji की मैं बात करता हूं। स्वामी विवेकानंद जी का वास्तविक नाम क्या था? What is the real name of the Swami Vivekananda? फटाफट से मुझे लिखकर यहां पर बताइएगा। स्वामी विवेकानंद जी की टीचिंग से वो काफी ज्यादा प्रभावित थे and considered him as his spiritual guru. अब जब गुरु की बात आ जाएगी Netaji Subhash Chandra Bose के, तो यहाँ पर दो गुरु बनेंगे, एक नहीं। एक बनेंगे आपके स्पिरिचुअल गुरु यानी कि आध्यात्मिक गुरु, और दूसरे आपके बनेंगे पॉलिटिकल मेंटोर या फिर पॉलिटिकल गुरु यानी कि राजनैतिक गुरु, जिनका नाम बनेगा चितरंजन दास। अब अगर आपके एग्जाम में प्रश्न यह पूछा जाता है कि इनमें से कौन स्वामी Netaji Subhash Chandra Bose के गुरु थे, तो दोनों ही नाम आपके एक साथ नहीं देगा, या तो विवेकानंद जी ऑप्शन में होगा या फिर चितरंजन दास जी आपका ऑप्शन में होगा। और अगर दोनों ऑप्शन में होंगे तो यह क्लैरिफाई किया गया होगा क्वेश्चन में कि स्पिरिचुअल गुरु पूछे जा रहे हैं, आध्यात्मिक गुरु, या फिर यहां पर पूछे जा रहे हैं राजनैतिक गुरु। मेरी बात समझ में आई? तो स्वामी विवेकानंद जी की टीचिंग से प्रभावित होकर वो उन्हें अपना गुरु मानते थे। तो Netaji Subhash Chandra Bose जी के आध्यात्मिक आध्यात्मिक गुरु आपके बनते हैं स्वामी विवेकानंद जी। और इसी महीने की 12 तारीख को स्वामी विवेकानंद जी का हर साल जयंती उनकी मनाई जाती है, जैसे हम लोग मनाते हैं नेशनल यूथ डे यानी कि राष्ट्रीय युवा दिवस। कब मनाते हैं? 12 जनवरी को। चितरंजन दास जी की मैं बात करता हूं तो ये उनके पॉलिटिकल गुरु बनेंगे। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? एम के गांधी। महात्मा गांधी जी के राजनैतिक गुरु कौन थे? उनका नाम फटाफट से बताइएगा सर। उनका नाम बनता है गोपाल कृष्ण गोखले सर। गोपाल कृष्ण गोखले ये महात्मा गांधी जी के राजनैतिक गुरु थे। और गोखले जी के राजनैतिक गुरु थे आपके सर महादेव रनाडे, महादेव गोविंद रनाडे। ये किसके राजनैतिक गुरु थे? ये आपके गोपाल कृष्ण गोखले के राजनैतिक गुरु थे। जब महात्मा गांधी जी आपके साउथ अफ्रीका में थे तब गोपाल कृष्ण गोखले उनसे मिलने के लिए भी साउथ अफ्रीका आपके पहुंचे थे, ये भी याद रखिएगा। नरेंद्र दत्त वास्तविक नाम बनता है स्वामी विवेकानंद जी का, ये याद रखिएगा। स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा आपका रामकृष्ण मिशन आपका शुरू किया गया था। रामकृष्ण जी स्वामी रामकृष्ण जी आ, स्वामी विवेकानंद जी के गुरु आपके बनते थे। बेलूर मठ आप सभी को पता है, बेलूर मठ जो कि आपका हावड़ा कोलकाता में आपका मौजूद है। बेलूर मठ में उन्होंने अपना अंतिम समय गुजारा था। किसने? स्वामी विवेकानंद जी ने। और बेलूर मठ दुनिया का चौथा सबसे बड़ा मंदिर परिसर भी बनता है, यह भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। आगे बात करते हैं, आते हैं 1921 में। 1919 में क्या हुआ? 1919 में Netaji Subhash Chandra Bose ने आईसीएस की परीक्षा पास की और पोस्ट से रिजाइन कर दिया। वो अंग्रेजों के नक्शे कदम पर नहीं चलना चाहते थे।
Netaji Subhash Chandra Bose took over the editorship of the newspaper Forward. Note कर लीजिएगा, सीधा एक नंबर पर एग्जाम पर पूछता है कि किस न्यूज़पेपर की एडिटरशिप या फिर यूँ कह सकते हैं कि संपादन का जो कार्य था, संपादन का जो कार्य था वो Netaji Subhash Chandra Bose ने आपका संभाला था। तो न्यूज़पेपर का नाम बनता है फॉरवर्ड। और इस न्यूज़पेपर को किसने स्थापित किया था? तो चितरंजन दास जी ने, चितरंजन दास जी की स्वराज पार्टी। स्वराज पार्टी की अगर मैं बात करता हूं, founded by Chittaranjan Das Swaraj party, तो आगे चल के स्वराज पार्टी भी आपकी आती है जिसमें मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास जी आपके थे। तो इस पर्टिकुलर न्यूज़पेपर की एडिटरशिप यहाँ पर 1921 में किसको दे दी गई थी? Netaji Subhash Chandra Bose जी को आपके यहाँ पर दे दी गई थी। तो ये सीधा प्रश्न आपके एग्जाम में पूछेगा, ठीक है। 1923 Bose was elected as the president of All India Youth Congress. Congress party से धीरे धीरे इनका जुड़ाव शुरू होता है, कांग्रेस पार्टी से ये जुड़ना आपके शुरू हो जाते हैं, ठीक है, मेरी बात समझ में आई। और कांग्रेस पार्टी से सबसे पहले 1923 में ये यूथ कांग्रेस के लिए आपके चुने जाते हैं, ये भी याद रखिएगा। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट जो बताना आपका रह गया है कि इससे पहले Netaji Subhash Chandra Bose कोलकाता शहर के मेयर भी चुने जा चुके थे, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। Netaji Subhash Chandra Bose इससे पहले कोलकाता शहर के मेयर भी आपके चुने जा चुके थे, ये भी याद रखिएगा। जरा फटाफट से यार लाइक और शेयर तो कर दो यार, कम से कम चार पाँच सौ लोग लाइव देखे तब तो मजा आएगा भाई। फटाफट फटाफट लाइक और शेयर करो, अरे मेरे नाम पर मत करो, Netaji Subhash Chandra Bose के नाम पर ही यहाँ पर फटाफट से यहाँ पर लाइक और शेयर कर दो भाई, है ना, कम से कम शेयर कर दो ताकि मैक्सिमम लोग Netaji Subhash Chandra Bose जी के जीवन के बारे में जान सकें और इस क्लास का लाभ उठा सकें। He was also sent to prison in Mandalay. Mandalay नामक जो जेल आपकी बनती है ये किस जगह पर आपकी मौजूद थी, जरा मुझे लिखकर बताइएगा, क्योंकि लाला लाजपत राय जी को भी मांडले की जेल आपका भेजा गया था। ये बड़ी प्रसिद्ध जेल थी, जैसे कि आपको याद होगा कि काला पानी की जेल, सेलुलर जेल जो कि आपकी अंडमान निकोबार के पोर्ट ब्लेयर में थी, ऐसे ही एक मांडले जेल भी आपकी थी। यरवदा जेल ये पुणे में थी, यहाँ पर भी बहुत सारे राजनीतिज्ञों को आपका यहाँ पर रखा गया था। He was also sent to the prison in Mandalay in 1925. आखिर इनको क्यों जेल में डाला गया मांडले की जेल में? Due to the connections with revolutionary movement, यानी कि राष्ट्र और क्रांतिकारी आंदोलनों में शामिल होने की वजह से इनको किस जेल में डाला गया था? इन्हें मांडले जेल में आपका डाला गया था। मांडले जेल 1925 में डाला गया था। तो ये क्वेश्चन सीधा एग्जाम में बनेगा। और वहां पर उन्हें टीबी की बीमारी, ट्यूबरक्लोसिस की बीमारी भी आपकी हुई थी, ये भी याद रखिएगा। टीबी की बीमारी से किस आ, नेता का निधन हुआ था? देखिए फेमस लीडर्स की अगर मैं यहाँ पर बात करता हूं तो उन्हीं में से एक नाम आपका यहाँ पर बनता है जिसकी मौत टीबी बीमारी की वजह से हुई थी। फटाफट से लिखकर यहाँ पर बताइएगा, ठीक है। मेरी बात समझ में आई, क्लियर हुआ? यहाँ पर टीबी बीमारी की वजह से किस नेता का निधन हुआ था, फटाफट से लिखकर यहाँ पर बताइएगा। आगे बात करते हैं। <clears throat> During the mid nineteen thirties Bose travelled in Europe. ठीक है, धीरे धीरे समय का पहिया आगे बढ़ता है, नेताजी आपका यूरोप जाते हैं, यूरोप घूमने जाते हैं, मतलब कि यूरोप ट्रैवल करने, घूमने नहीं, ट्रैवल करने, मित्र संगी साथियों को जोड़ने, ब्रिटिशर्स को भारत से निकालना है। नेताजी के मन में हमेशा से एक ही चीज़ थी कि हम अंग्रेजों के गुलाम क्यों हैं, मुट्ठी भर अंग्रेज हम पर शासन करते हैं। अगर हम ब्रिटेन का नक्शा देखेंगे तो बिल्कुल छोटा सा है, श्रीलंका के बराबर ब्रिटेन हम पर राज करता है। नेताजी को ये गवारा नहीं था। उनका उनका मानना ये था कि अगर हम लोग यूरोपियन कंट्रीज़ की मदद यहाँ पर लें या फिर कुछ देशों को अपने साथ यहाँ पर मिला लें तो ब्रिटिशर्स को यहाँ से खदेड़ा जा सकता है। हम महात्मा गांधी के अशांति और अहिंसा के बल पर लंबे वक्त तक आज़ादी मिलने का इंतजार नहीं कर सकते थे। ठीक है, तो 1930 में अपने इसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए वो यूरोप जाते हैं, ट्रैवल करते हैं। And he researched and wrote the first part of his book. उन्होंने इसी दौरान अपनी किताब का पहला पार्ट भी लिखा, अपनी किताब का पहला भाग भी लिखा। किताब का नाम बनता है द इंडियन स्ट्रगल। इसे नोट कर लीजिएगा। Netaji Subhash Chandra Bose जी के द्वारा जो लिटरेचर सामग्री आपकी उपलब्ध है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, सीमित है, लेकिन उसमें से कुछ किताबें आपके सामने कि द इंडियन स्ट्रगल ये किसके द्वारा लिखी गई है, Netaji Subhash Chandra Bose के द्वारा लिखी गई है, which covered the country's independence movement in the years of 1920 to the 1934। Bharat देश में 1920 से लेकर 1934 के बीच में जो भी स्वतंत्रता आंदोलन आपके हुए हैं उनको इसमें आपका शामिल किया गया है। क्लियर है मेरी बात? यहां तक सारी बातें समझ में आती हुई चल रही हो तो एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा कि यस सर, यहां तक सारी बातें समझ में आती हुई चल रही हैं। ईयर दर ईयर, साल दर साल हम उनके जीवन पर प्रकाश और रोशनी डालते हुए आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो सारी बातें समझ में आती हुई चल रही हैं तो एक बार लाइक करके बता दीजिएगा, थम्स अप करके बता दीजिएगा यहां पर मुझे कमेंट बॉक्स में। ठीक है भाई, आगे बात करते हैं। फिर वो वहां पर वहां से वापस लौट आते हैं। After his return Bose took over as the elected president of Indian National Congress in 1938 Haripura session. 1938 में पहली बार आ, जो आपके Netaji Subhash Chandra Bose आपके आते हैं तो वो हरिपुरा सेशन के आपके यहाँ पर पहली बार अध्यक्ष आपके यहाँ पर चुने जाते हैं और यहीं से थोड़ा सा वाद विवाद आपका शुरू हो जाता है। Netaji Subhash Chandra Bose, Netaji Subhash Chandra Bose और महात्मा गांधी के विचारों में आपका थोड़ा सा मतभेद था, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा था, थोड़ा क्या होता है। Netaji Subhash Chandra Bose ये चाहते थे कि क्रांति करके भी अंग्रेजों को भारत से खदेड़ा जा सकता है, ठीक है, क्रांति का रास्ता भी आप अख्तियार यहाँ पर किया जा सकता है, लेकिन महात्मा गांधी कभी भी क्रांति के रास्ते पर चलने को तैयार आपके यहाँ पर नहीं थे। महात्मा गांधी कभी भी क्रांति के रास्ते पर चलने को तैयार नहीं थे। Netaji Subhash Chandra Bose जी का यह भी मानना था कि उन्नीस सौ उनतालीस से आपका द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो गया था और यह सही मौका था कि हम ब्रिटिशर से अपने भारत को आज़ाद यहाँ पर करा लें, क्योंकि ब्रिटिश हुकूमत भारत में कमज़ोर थी, उसका पूरा ध्यान द्वितीय विश्व युद्ध पर लगा हुआ था और यह सही मौका था जब भारत में यहाँ पर बगावत और क्रांति शुरू की जा सकती थी। लेकिन गांधी जी कह रहे थे नहीं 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 नहीं, अंग्रेजों ने हमें बताया है कि अगर हम सेकेंड वर्ल्ड वॉर में उनकी मदद करेंगे, द्वितीय विश्व युद्ध में मदद करेंगे तो आगे चल के वो भी हमें आज़ाद करेंगे, ऐसा उन्होंने आश्वासन दिया है।
नेताजी बोस बोलते हैं कि ऐसा तो हमने प्रथम विश्व युद्ध में भी किया था, प्रथम विश्व युद्ध में भी हमने अंग्रेजों का साथ दिया था, अपने सैनिकों को, अपनी टुकड़ियों को वहां पर भेजा था, अंग्रेजों की मदद के लिए भेजा था। हुआ क्या? क्या हम आजाद हुए? नहीं हुए ना। तो आप अंग्रेजों के इस छल में ना आए। उन्होंने बार बार और लगातार समझाने की कोशिश की, लेकिन महात्मा गांधी आपके नहीं माने। उनका कहना यह था कि क्रांति के रास्ते नहीं, अहिंसा के रास्ते ही आज़ादी पाई जा सकती है और नहीं। क्रांति के रास्ते पर चलने वाले भगत सिंह भी थे, आज चंद्रशेखर आज़ाद भी थे। देखिए, नेता सब वही है, सबका उद्देश्य एक ही था कि भारत को आज़ाद कराना, लेकिन रास्ते और विचार अलग-अलग थे। कोई क्रांति के रास्ते हिंदुस्तान को आज़ाद कराना चाहता था, वो जानता था कि अगर एक बड़ी क्रांति की लहर उठेगी तो अंग्रेज हमारे सामने टिकेंगे नहीं, लेकिन महात्मा गांधी की फिर सभी लोग बात मानते ही थे। देन ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि netaji subhash chandra bose जी को किस ईयर में, तो इसका ईयर अच्छे से याद कर लीजिएगा, 1938 में netaji subhash chandra bose को हरिपुरा सेशन का अध्यक्ष आपका यहाँ पर चुना गया था। महात्मा गांधी सबसे पहले 1924 के अधिवेशन के अध्यक्ष आपके चुने गए थे। वह अधिवेशन किस शहर में हुआ था, फटाफट से मुझे लिखकर बताइएगा। नेताजी सुभाष महात्मा गांधी केवल एक बार इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष आपके रहे हैं और वो 1924 में रहे हैं। उस सेशन का नाम क्या बनता है, फटाफट से लिखकर बताइएगा। 1924 के उस सेशन का नाम क्या बनता है, फटाफट से लिखकर बताइएगा, जितने भी लोग यहां पर आपके मौजूद हैं। क्लियर है। इसके बाद उन्नीस सौ उनतालीस में उनका दोबारा से चुनाव होता है, वो री इलेक्ट होते हैं त्रिपुरी सेशन के लिए, लेकिन जल्द ही वो यहां पर रिजाइन कर देते हैं क्योंकि अब जो विवाद था और जो वाद विवाद था, धीरे धीरे खाइयां और बढ़ती जाती हैं और अब netaji subhash chandra bose और इंडियन नेशनल कांग्रेस के बीच में जो विचारों का मतभेद था वो काफ़ी ज़्यादा उभर आता है। तो netaji subhash chandra bose वैसे भी खुददार तो थे ही, रिजाइन कर देते हैं। Belgaum session, very good, Belgaum session. और netaji subhash chandra bose के बाद बचे हुए समय के लिए प्रेसिडेंटशिप जो थी इंडियन नेशनल कांग्रेस की, वो किसने संभाली थी, जरा मुझे फटाफट से लिखकर बताइएगा। जो लोग आज जुड़ रहे हैं, अभी जुड़ रहे हैं, मैं उनको बता दूं कि इंडियन नेशनल कांग्रेस को लेकर भी एक वीडियो मैं ऑलरेडी अभी बना चुका हूं तीन चार दिन पहले, जिसमें इंडियन नेशनल कांग्रेस से संबंधित सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल किया है। आप इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी प्लेलिस्ट की, प्लेलिस्ट पर क्लिक करके आप उस वीडियो को वहां पर वॉच कर सकते हैं। क्लियर हो गई मेरी बात। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद फिर आगे के सेशन के लिए काम करने के लिए आपके तैयार हुए। बचा हुआ सेशन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने जो कार्यकाल था बचा हुआ वो पूरा किया। Due to the ideological differences, क्योंकि netaji subhash chandra bose और गांधी जी के बीच में काफ़ी ज़्यादा आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे, विचारों का मतभेद था, इसलिए netaji subhash chandra bose ने यहाँ पर कांग्रेस पार्टी को छोड़ा और एक नई पार्टी का गठन किया जिसका नाम बनता द फॉरवर्ड ब्लॉक। इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन कब किया गया था, ये एग्जाम में पूछेगा तो आंसर क्या बनेगा, उन्नीस सौ उनतालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन आपका यहाँ पर किया गया था। The purpose of the the purpose of this particular new party to consolidate the political left and major support base in his home state Bengal. ये पॉलिटिकल पार्टी क्यों बनाई गई थी, द फॉरवर्ड ब्लॉक, ताकि ये पार्टी बंगाल में जो कि उनका घर था वहां पर अपने जो।
राजनीतिक जड़ें हैं वो मजबूत कर सके और यहाँ पर एक बेस पार्टी का यहाँ पर बन जाए। तभी आपका शुरू हो जाता है सविनय अवज्ञा आंदोलन। सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू होते ही, सविनय अवज्ञा आंदोलन जब द्वितीय विश्व युद्ध आपका शुरू हुआ, सविनय अवज्ञा आंदोलन भी आपका चलाया जाता है महात्मा गांधी के द्वारा। तो उन्होंने भी सविनय अवज्ञा आंदोलन में आपका पार्टिसिपेट करने की वजह से Netaji Subhash Chandra Bose जी को फिर से आपका कैद कर लिया और कैद करके उनको घर में ही नज़रबंद कर दिया। मतलब जेल में नहीं डाला, कहाँ पर डाल दिया, घर में ही आपका नज़रबंद कर दिया, घर में ही उनको कैद कर दिया गया। लेकिन नेताजी तो Netaji, Netaji Subhash Chandra Bose manages to escape to Berlin. Netaji इस कैद से बचकर निकलने में कामयाब रहे और वो बर्लिन चले गए। Berlin is the capital of Germany, Germany की राजधानी Berlin. By the way of the Peshawar, Peshawar वर्तमान में पाकिस्तान में है, उस समय तो हिंदुस्तान का हिस्सा था। पेशावर और अफगानिस्तान के रास्ते वो बर्लिन जा पहुंचते हैं। ठीक है भाई। ही रीच्ड जापान, इसके बाद वो जापान पहुंचते हैं। And from there to Burma, और वहां से बर्मा, बर्मा को आज हम लोग म्यांमार के नाम से जानते हैं। And organised the Indian National Army to fight the British, और उन्होंने यहाँ पर एक नई आर्मी का गठन किया जिसका नाम बनता है इंडियन नेशनल आर्मी, और इस पार्टी का गठन ब्रिटिशर्स से अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने के लिए किया। And liberate the India with the help of the Japan. तो जापान की सहायता से यहाँ पर इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किया गया और ये आर्मी अंग्रेजों से लड़ने के लिए और भारत को आज़ाद करने के लिए बनाई गई थी, जिसका नाम बनता है I N A, यानी कि इंडियन नेशनल आर्मी या फिर आज़ाद हिंद फौज, जिसको आपका यहाँ पर राष्ट्रीय भारतीय फौज जिसको यहाँ पर कहा जाता है, आज़ाद हिंद फौज आगे आएगी। यहाँ पर एक पुरानी और रेयर तस्वीर है जिसमें आप Netaji Subhash Chandra Bose को यहाँ पर देख सकते हैं। आज आ, इंडियन नेशनल आर्मी का जब गठन किया गया था जापान में तो उस समय की तस्वीर आपके सामने है। ये उसी समय की एक तस्वीर है। नेताजी को आप यहाँ पर लीडरशिप के तौर पर देख सकते हैं। INA was first form under the Mohan Singh. INA की जो स्थापना आपकी की गई थी, इंडियन नेशनल आर्मी की स्थापना, वो मोहन सिंह के अंडर में आपकी की गई थी। एंड जापानीज मेजर, नाम थोड़ा सा अजीब है, इवेची फुजीवारा, जापानीज नेम है ना, इवेची फुजीवारा। आए एग्जाम में ना आए फिर भी आपकी नॉलेज के लिए यहाँ पर ये बनता है कि आईएनए की स्थापना जो की गई वो मोहन सिंह और जापानीज मेजर इवेची फुजीवारा के माध्यम से की गई। And comprised Indian prisoners of the war of the British Indian Army captured by Japan in the Malayan, Malayan मतलब Malaysia, campaign and at Singapore. Japan की लड़ाई अंग्रेजों से हुई जिसमें ब्रिटिश इंडियन आर्मी आपकी शामिल थी, और इस कैंपेन में सिंगापुर और मलेशिया में जहां पर ब्रिटिश इंडियन आर्मी हार जाती है क्योंकि उसमें अधिकतर सैनिक भारतीय थे, उन्हीं सैनिकों को जिनको बंदी बना लिया था जापान ने, उन्हीं सैनिकों की मदद से यहां पर इस पार्टी का गठन होता है। ये याद रखिएगा। क्लियर है मेरी बात? समझ में आई आप सभी को मेरी बात? तो एक बार ऐसे लिखकर बताइएगा कि हाँ बात सर समझ में आ गई।
ठीक है, यहाँ पर एक तस्वीर आपकी है, ये मोहन सिंह की तस्वीर है। मोहन सिंह सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पर व्यक्ति बनते हैं आईएनए को फाउंड करने के लिए। ये पहले ब्रिटिश आर्मी में ही थे, लेकिन आगे चल के उन्होंने भारत की आज़ादी के लिए खुद की आर्मी का जो, भारत की खुद की सेना का जो विचार है वो Netaji Subhash Chandra Bose जी के साथ शेयर किया और उनके प्रयासों की वजह से ये आपकी यहाँ पर आर्मी फाइंड आउट फाउंड आउट आपकी यहाँ पर हो जाती है। आईएनए की बात करते हैं तो आईएनए में भारतीय प्रिजनर्स भी थे जो कि युद्ध में कैदी बनाए गए थे। उन कैदियों को यहाँ पर सैनिकों के तौर पर यहाँ पर क्या कर लिया गया, शामिल कर लिया गया। ये कैदी किस वजह से बने थे? ये कैदी इस वजह से बने थे क्योंकि ब्रिटिश इंडियन आर्मी को यहाँ पर जापान के साथ लड़ने के लिए सिंगापुर और मलेशिया आपका भेजा गया था और वहां पर ब्रिटिश सेनाएं आपकी हार गई थी, जापान की जीत हुई थी, तो इन सैनिकों को बंदी बना लिया गया था। दैट्स वाई, क्लियर है ना? तो इनको इसमें शामिल किया गया और करीब करीब पचास हजार सैनिकों की ये सेना आपकी यहां पर तैयार हो जाती है। क्लियर है मेरी बात? कितने सैनिकों की? पचास हजार सैनिकों की एक संख्या आपकी तैयार हो जाती है। INA fought allied forces in 1944, second world war आपका यहां पर जारी है, द्वितीय विश्व युद्ध आपका यहां पर चल रहा है। Inside the borders of India in Imphal and Burma. Imphal राज्य आप सभी को पता ही है, वर्तमान में इम्फाल और बर्मा, बर्मा यानी कि आपका म्यांमार, तो ये भारतीय सीमाओं के अंदर होता है ये युद्ध। और जापान का काम ये था क्योंकि भारत पर उस समय ब्रिटेन का कब्जा था, तो द्वितीय विश्व युद्ध जीतने के लिए अगर वो इंडिया में ब्रिटिश सेनाओं को हरा देते तो ये भी एक बड़ा कदम होता द्वितीय विश्व युद्ध में जापान के जीतने का। तो इसीलिए उन्होंने इम्फाल और बर्मा के इलाके में भी यहाँ पर घुसपैठ की और वहाँ पर ब्रिटिश भारतीय सेनाओं को हराना यहाँ पर आपका शुरू किया। बहुत कम लोगों को ये जानकारी है कि आगे चल के अंडमान एंड निकोबार आइलैंड को भी ब्रिटिशर्स से आपका आज़ाद करा लिया गया था। कितने लोगों को ये जानवार जानकारी है, जरा मुझे यस लिखकर मुझे बताइएगा। इंडियन नेशनल कांग्रेस की अगर सॉरी अगर मैं बात करता हूं आज़ाद हिंद फौज की, तो उन्होंने अंडमान एंड निकोबार आइलैंड के इलाके को ब्रिटिशर्स से, अंग्रेजों से आज़ाद करा लिया था, इंडिपेंडेंट करा लिया था। बहुत कम लोग ये जानते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत का एक ऐसी लोकेशन, भारत की एक ऐसी जगह जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले अंग्रेजों से आज़ाद हुई थी, उसका नाम बनता है अंडमान निकोबार आइलैंड। और यहाँ पर आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना आपकी की जा चुकी थी। ठीक है, ट्रूप्स ऑफ द आईएनए यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो ट्रूप्स थी under the aegis of the provisional government, Azad Hind government, which came to produce its own currency, अपनी खुद की मुद्रा चलाना शुरू किया, पोस्टेज स्टाम्प्स भी यानी कि डाक टिकट कोड चलाना शुरू कर दिया, एंड सिविल कोड, वहां पर सबके लिए समान नियम बनाए गए और जिनको नौ के आसपास देशों ने यहां पर अप्रूवल भी दी थी।
जी हाँ, अंडमान निकोबार आइलैंड के इलाके को सबसे पहले ब्रिटिशर से आज़ाद कराया गया था और ये आज़ादी इसलिए हुई थी क्योंकि वहाँ पर अंग्रेजों का शासन था। तो जापान की मदद से आईएनए ने किसको जीत लिया? अंडमान निकोबार आइलैंड्स को जीत लिया। आइलैंड्स को जीतने के बाद वहाँ पर खुद की सरकार स्थापित करी जिसका नाम बनता है आज़ाद हिंद गवर्नमेंट। ठीक है, क्या नाम बनता है उसका? आज़ाद हिंद गवर्नमेंट। आज़ाद हिंद गवर्नमेंट ने अपनी करेंसी भी चलाना वहां पर शुरू कर दी। क्या शुरू कर दी? अपनी करेंसी भी चलाना यहाँ पर शुरू कर दी। नाम रखा बैंक ऑफ इंडिपेंडेंट इस नाम से। और netaji subhash chandra bose की तस्वीर आप इन करेंसीज पर देख सकते हैं। ऐसा भी कहा जाता है कि netaji subhash chandra bose जी के नाम पर एक लाख रुपए तक का जो करेंसी नोट है वो उस समय आपका छापा गया था। वर्तमान सिनेरियो की अगर मैं बात करता हूं तो according to the RBI act वर्तमान में भारत में दस हजार रुपए से ज़्यादा का नोट आपका नहीं छापा जा सकता। 1934, और आरबीआई की स्थापना तो उस समय हो ही चुकी थी ना। हम लोग यहाँ पर जो बात कर रहे हैं वो 1943 और 44 के आसपास की बात कर रहे हैं, जबकि आरबीआई की स्थापना 1935 में हो चुकी थी। उसके बावजूद भी जिस इलाके को आज़ाद हिंद फौज ने आपका जीत लिया वहां पर अपना खुद का सेंट्रल बैंक और करेंसी आपकी यहाँ पर जारी की थी और एक लाख रुपए तक का नोट भी माना जाता है कि वहां पर जारी आपका किया गया था। केवल करेंसी ही नहीं, अपनी खुद की अदालतें यानी कि कोर्ट भी वहां पर आपकी चल रही थी, खुद की पार्लियामेंट भी वहां पर बनाई गई थी आज़ाद हिंद गवर्नमेंट की, और धीरे धीरे उसके विस्तार को भी यहाँ पर बढ़ावा आपका यहाँ पर दिया गया था। Netaji Subhash Chandra Bose, he gave famous slogan Jai Hind. इन्होंने जय हिंद का नारा दिया, दिल्ली चलो का नारा दिया, और इन्होंने एक और प्रसिद्ध नारा दिया कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ये नारा इसलिए था कि आप मुझे एक सेना दीजिए, आप मुझे एक आर्मी दीजिए और मैं आपको आज़ादी दूंगा, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। इन जर्मनी, जब वो यूरोप जर्मनी में थे, he was attached to the special bureau of India which was responsible for the broadcasting on the German sponsored Azad Hind Radio. ये वही रेडियो था जहां से उन्होंने सबसे आ, मतलब जहां से उन्होंने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के नाम से आपका संबोधित किया था। तो आज़ाद हिंद रेडियो से ही उनका संबोधन जो कि जर्मनी में था, वहां से उन्होंने ये संबोधन आपके यहाँ पर दिया था। ऑन दिस रेडियो, इसी रेडियो के माध्यम से netaji subhash chandra bose जी ने 6 जुलाई 1944 को महात्मा गांधी जी को फादर ऑफ द नेशन यानी कि राष्ट्रपिता के नाम से आपका संबोधित किया था। क्लियर है, समझ आई मेरी बात? ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो कि उनके जीवन पर आधारित हैं। अभी तक हम लोगों ने जो भी बातचीत यहाँ पर की है वो उनके जीवन से आधारित है, उनके जीवन से जुड़ी हुई है। अब आपको यहाँ पर यह बताना है कि यहाँ पर आगे की बातें जो आप सभी के लिए यहाँ पर चल रही हैं उनके बारे में फटाफट से बताना शुरू कीजिएगा। पहला प्रश्न आप सभी के सामने आ चुका है, आराम से क्वेश्चन को रीड कीजिए और बताइए कि सही जवाब इस क्वेश्चन का यहाँ पर क्या बनेगा।
Netaji Subhash Chandra Bose के राजनैतिक गुरु के रूप में किसे आपका जाना जाता है? चितरंजन दास जी को जाना जाता है, गोपाल कृष्ण गोखले जी को जाना जाता है, महात्मा गांधी जी को जाना जाता है या फिर स्वामी विवेकानंद जी। कौन नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के पॉलिटिकल गुरु आपके बनते हैं? तो सही जवाब इसका बनता है चितरंजन दास जी। ये उनके पॉलिटिकल गुरु यानी कि राजनैतिक गुरु बनते हैं। गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी जी के राजनैतिक गुरु बनते हैं। किसके? महात्मा गांधी जी के। गोपाल कृष्ण गोखले जी के बनते हैं राजनैतिक गुरु, उनका नाम था एम जी रनाडे यानी कि महादेव गोविंद रनाडे। ये किसके थे? ये आपके गोपाल कृष्ण गोखले जी के राजनैतिक गुरु थे। स्वामी विवेकानंद जी भी गुरु बनते हैं सुभाष चंद्र बोस जी के, लेकिन स्पिरिचुअल गुरु बनते हैं, मतलब कि आध्यात्मिक गुरु बनते हैं। नेक्स्ट, कौन सा विकल्प नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के बारे में सही नहीं है? इनकी माता जी का नाम प्रभावती देवी था, यानी कि mother name is Prabhavati Devi. इनका जन्म कोलकाता में हुआ था। इनके पिता एक वकील थे। इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी का गठन किया था उन्नीस सौ उनतालीस में। इन चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट नहीं है? फटाफट से मुझे लिखकर बताएगा कि सही जवाब इस क्वेश्चन का यहाँ पर क्या बनेगा। चितरंजन दास ही वो थे जिन्होंने 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना की थी मोतीलाल नेहरू जी के साथ मिलकर। फटाफट से यहां पर मुझे बताएगा सही जवाब। वीडियो को लाइक और शेयर भी करते हुए चलेगा। जितने भी लोग यहां पर मौजूद है फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर यहां पर करते चलें। जवाब इनका यहां पर बनेगा ऑप्शन नंबर सेकंड। इनका जन्म कोलकाता में आपका नहीं हुआ था, इनका जन्म कटक में आपका हुआ था, ये याद रखिएगा। कहां पर हुआ था इनका जन्म? कटक में आपका हुआ था, ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा निकनेम नेताजी सुभाष चंद्र बोस को आपका कभी नहीं दिया गया? इन्हें स्ट्रांग मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता था क्या? नहीं जाना जाता था। Netaji Subhash Chandra Bose patriot of patriots यानी कि देशभक्तों का देशभक्त, beacon of light of Asia. चार ऑप्शन, निम्नलिखित में से कौन सा निकनेम नेताजी सुभाष चंद्र बोस को आपका नहीं दिया गया था? फटाफट से बताएगा सही जवाब इस क्वेश्चन का यहां पर क्या बनेगा। फटाफट बताओ भाई, देर नहीं लगानी है, फटाफट आंसर देना है। करेक्ट आंसर सर यहां पर बनता है स्ट्रांग मैन ऑफ इंडिया के नाम से नहीं जाना जाता था, इन्हें नेताजी के नाम से तो जाना ही जाता था। देशभक्तों का देशभक्त भी कहा गया है, पैट्रियट ऑफ पैट्रियट्स, और इन्हें beacon of light of Asia, Asia की रोशनी का प्रकाश पुंज या फिर एशिया की रोशनी का प्रकाश स्तंभ भी इनको कहा गया है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म कब हुआ था, किस ईयर में? 23 जनवरी 1855, 23 जनवरी 1858, 23 जनवरी 1870, 1897 और 23 जनवरी 1900। चार ऑप्शन फटाफट से बताएगा सही जवाब।
साथ ही साथ आपको यहाँ पर यह भी बताना है कि जो माना जाता है इनकी मौत हुई, डेथ जो इनकी मानी जाती है वह किस ईयर में हुई थी, ये लिखकर मुझे यहाँ पर बताइएगा। और इनकी मौत की जांच से जुड़ा हुआ जो सबसे पहला कमीशन आपका स्थापित किया गया था, जो कि इनकी मौत की जांच से जुड़ा हुआ था, उस कमीशन का नाम भी फटाफट से लिखकर बताइएगा। यहां पर सही जवाब आपका बनता है, सही जवाब 23 जनवरी उन्नीस सौ अठारह सौ सत्तानवे। Netaji Subhash Chandra Bose जी का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को हुआ था और इनकी मृत्यु मानी जाती है जो प्लेन क्रैश आपका हुआ था उसमें इनकी मृत्यु हुई थी। कब हुई थी ये आपको यहाँ पर लिखकर बताना है, फटाफट से बताइएगा। कमीशन का नाम। बुद्ध जी को भी लाइट ऑफ एशिया बोला जाता है, बुद्ध जी को भी लाइट ऑफ एशिया बोला जाता है, लेकिन वो प्राचीन इतिहास में, ये आधुनिक इतिहास में। ठीक है भाई, यहाँ पर सही जवाब कमीशन का नाम फटाफट से लिखकर बताइएगा। 1945 में इनका निधन हुआ था। किसी को तारीख पता हो तो तारीख भी लिखकर यहाँ पर बता सकते हैं। इनका विमान ताइवान में आपका क्रैश हो गया था, ऐसा माना जाता है। इसके बाद बहुत सारी चीज़ें निकल कर आती हैं। गुमनामी बाबा, क्या गुमनामी बाबा ही Netaji Subhash Chandra Bose से? लोगों का ये भी कहना है कि लंबे वक्त तक नेताजी फिर आपके छिपे रहे, वो सामने नहीं आए, वो उनकी डेथ उसमें नहीं हुई थी, वो इस प्लेन क्रैश में बच गए थे, वगैरह वगैरह वगैरह। कमीशन की अगर मैं बात करता हूं, सबसे पहला कमीशन नेताजी की जांच से संबंधित सबसे पहला कमीशन कौन था, इसका आंसर आप सभी लोग मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। इस वीडियो के कंप्लीट हो जाने के बाद इसका आंसर सभी लोग नीचे वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा और ये मुझे लिखकर जरूर बताइएगा कि आपको क्लास कैसी लगी। और इसका पीडीएफ आपको कहां पर मिलेगा, A N K I T Ankit Gupta G U P T A Ankit Gupta ji के, ये टेलीग्राम चैनल का नेम बनता है, ज्वाइन कर लीजिएगा। 6800 प्लस मेंबर हैं, आप भी ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो कंप्लीट होने के बाद वहां पर पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो इस क्लास में दोस्तों इतना ही था और मुझे उम्मीद है कि आज आपने कुछ ना कुछ नया जरूर जाना होगा, कुछ ना कुछ नया जरूर सीखा होगा Netaji Subhash Chandra Bose जी के जीवन पर आधारित। कल मैं आप सभी के साथ वीकली Current Affairs डिस्कस करने वाला हूं, तो जो लोग भी यहां पर जुड़ते हैं प्रतिदिन पूरे हफ्ते की इंपॉर्टेंट Current Affairs कल शाम सात बजे से लेकर आठ बजे के बीच में डिस्कस होगी, जिसमें टोटल 75 एमसीक्यूज आपके डिस्कस होंगे। तो कल शाम सात बजे भी जरूर जुड़िएगा। Unacademy पर भी आप कल यहां पर जुड़ सकते हैं, वीकली रिवीजन है और Unacademy पर जीके के एमसीक्यूज का वीकली रिवीजन कल दोपहर बारह बजे होगा और कल शाम पांच बजे स्टैटिक जीके के वीकली इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज का रिवीजन होगा, तो उसके लिए भी आप Unacademy पर जुड़ सकते हैं। Unacademy पर मुझे फॉलो करने के लिए आपको क्या करना है, Unacademy की ऐप आपको डाउनलोड करनी है, एसएससी एग्जाम सेक्शन पर जाना है, मुझे फॉलो करना है। और आप क्या कर सकते हैं, अगर पहली बार आप Unacademy ऐप पर क्लासेस देखने जा रहे हैं तो आप टारगेट टेन कोड वहां पर आप लगाएंगे तो आप सभी क्लासेस को वहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट देख पाएंगे। जीएस फाउंडेशन बैच मेरे द्वारा शुरू हो रहा है, 25 जनवरी से बैच आपका स्टार्ट हो जाएगा एसएससी कैटेगरी में। अगर आपकी जीएस वीक है और आप अपनी जीएस मजबूत करना चाहते हैं, आप अपनी थ्योरी स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, जिसके बाद आप सभी तरह के प्रैक्टिस सेशन में एमसीक्यूज को वहां पर आ, अच्छे से कन्वर्ट कर पाएँ और उन एमसीक्यूज़ का आंसर कर पाएँ, तो इसके लिए आप जीएस का फाउंडेशन बैच ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे द्वारा आपका जीएस का फाउंडेशन बैंक बैच आपका 25 तारीख से चलाया जा रहा है, जो कि हिस्ट्री, सबसे पहले इसमें हिस्ट्री की शुरुआत होगी और फिर आगे आगे आपको बाकी सभी सब्जेक्ट भी मिल जाएंगे। इस बैच का एडवांटेज ये है कि इस बैच के साथ साथ आपको मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश के भी पेड क्लासेस आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती हैं। आपने अगर जीएस के लिए सब्सक्रिप्शन यहां पर ले लिया है तो आपको मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश के लिए परेशान होने की आवश्यकता आपको नहीं है, ठीक है। बाकी सब्जेक्ट्स के लिए परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आपको बाकी सभी सब्जेक्ट्स के सभी टॉप एजुकेटर्स की पेड क्लासेस फ्री मिल जाएंगी। कोड याद रखिएगा टारगेट टेन, कोई भी एग्जाम हो आपका टारगेट कोड लगाइए टारगेट टेन। टारगेट और टेन के बीच में स्पेस नहीं देना है, टारगेट टेन एक साथ ही लिखना है। और अगर आपके पास फ्री कॉइन्स हैं तो उनको रिडीम कर दीजिएगा, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट भी वहां पर मिल जाएगा। आज के लिए इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी एक और बेहतरीन क्लास के साथ, एक और बेहतरीन सेशन के साथ। अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, दोस्तों को बताइएगा, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा। धन्यवाद आप सभी का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और जय हिंद। आप सभी को आज तो।